लंबे समय तक AC में रहने से स्वास्थ्य संबंधी समस्याएँ हो सकती हैं, जैसे सिक Building Syndrome के लक्षण जैसे सिरदर्द, उल्टी, थकान, चक्कर आदि। हड्डियाँ भी प्रभावित हो सकती हैं। इसके उपाय की बात की जाए तो अच्छी ventilation, ठंडी पानी पीना, व्यायाम और स्वस्थ आहार उपाय हो सकते हैं। आजकल के युवा लोग जो लंबे समय तक एमएनसी में काम करते हैं, उनकी हड्डियों में समस्याएँ हो सकती हैं। इसके कारण जोड़ों, कमर और रीढ़ की हड्डी में दर्द हो सकता है। AC में बैठने से हड्डियों के दर्द में वृद्धि हो सकती है और अर्थराइटिस की स्थिति भी बिगड़ सकती है। इलाज और सावधानी बरतने से यह समस्या नियंत्रण में रह सकती है। आपके ऑफिस या घर में लंबे समय तक AC चलता है तो संभव हो तो AC का टेम्परेचर 20 डिग्री सेल्सियस से कम रखने की कोशिश करें। विशेषज्ञों की सलाह है कि 25 से 27 डिग्री का तापमान उपयुक्त होता है। इस तापमान पर हड्डियों को किसी तरह का नुकसान नहीं होता है। अगर संभव हो तो AC में लंबे समय तक न रहें और पूरे दिन में कम से कम दो से तीन बार AC रूम से बाहर जाएँ और वॉक करें। इससे शरीर को सामान्य तापमान में एडजस्ट करने का मौका मिलेगा और ज्वाइंट पेन में आराम मिलेगा। AC से होने वाले अन्य नुकसान। AC कमरे में रहने से शरीर डिहाइड्रेट हो सकता है। इससे स्किन और आँखों की नमी खत्म हो सकती है और प्यास नहीं लग सकती है, इसलिए पानी पीने का ध्यान रखें। लंबे समय तक AC में बिताने से सांस संबंधी समस्याएँ हो सकती हैं, जैसे नाक, गले और आँखों में संक्रमण की संभावना। कई बार AC के कारण नाक बंद हो सकती है। यदि समय पर इलाज नहीं किया जाता है तो यह समस्या वायरल इन्फेक्शन में बदल सकती है। AC में लंबे समय तक रहने से शरीर में डिहाइड्रेशन हो सकता है और इससे माइग्रेन या सिरदर्द की समस्या हो सकती है। यह खासकर उस स्थिति में होता है जब व्यक्ति बार बार AC के कमरे के अंदर और बाहर जाता है। अंदर के कमरे में ठंड होती है, जबकि बाहर के कमरे में तापमान सामान्य होता है। जब ऐसा होता है और व्यक्ति अचानक ठंडे तापमान से बाहर जाता है तो वह गर्माहट का अनुभव कर सकता है और सिर में तीव्र दर्द हो सकता है। इसलिए माध्यमिक तापमान में रहने की कोशिश करें। ऐसी और जानकारी के लिए Healthy Podcast को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।